Hello friends, welcome to GK study. तो बात करेंगे आज इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि IPL 2022 से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। आप सभी को पता ही होगा कि जब आईपीएल होता है उसके बाद अगर आपका कोई एग्जाम कंडक्ट होता है तो आईपीएल से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो आपको जरूर पूछा जाता है, चाहे किसी भी एग्जाम में। तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं यानी कि आईपीएल से, तो वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे और अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है तो आपको जो है वो बेनिफिट होगा। सबसे पहले आपका एडमिनिस्ट्रेटर कौन था? बीसीसीआई यानी कि board of control for cricket in India, ये तो आपको पता ही होगा। स्पॉन्सर इंपॉर्टेंट है, टाटा जो है वो इस बार स्पॉन्सर था। पहले कौन सा होता था? वीवो आईपीएल आप बोला जाता था जो आईपीएल के मैच होते थे, ठीक है। इस बार जो था वो था आपका टाटा आईपीएल, ठीक है जी। विनर कौन सी टीम रही है? गुजरात टाइटंस, फर्स्ट टाइटल था इसका, ठीक है जी। तो गुजरात टाइटन जो है वो विनर रही है और इनका जो लास्ट मैच हुआ था वो हुआ था गुजरात टाइटन और राजस्थान रॉयल्स के बीच में, ठीक है। तो आप एक तरीके से ये भी याद रख सकते हैं कि जो रनर अप रही है वो रही है आपकी राजस्थान रॉयल्स। तो ये ज्यादातर क्वेश्चन ये जरूर पूछा जाता है कि भाई जो आपकी कौन सी टीम जो है वो विनर रही है और कौन सी जो है वो आपकी रनर अप रही है। तो ये चीज दोनों जो है वो आपको याद रखनी है। एडिशन कौन सा था? पंद्रहवां एडिशन था टाटा आईपीएल का। और नंबर ऑफ टीम्स कितनी थी? दस थी। और मोस्ट रन विराट कोहली, यानी कि आईपीएल की हिस्ट्री में जो सबसे ज्यादा रन बनाने वाले जो खिलाड़ी है वो कौन है? वो है आपके विराट कोहली। ये बात हो रही है यहां पर आईपीएल हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। IPL 2022 के बारे में नहीं, आईपीएल हिस्ट्री के बारे में। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीजें आपने सबसे पहले ये याद रखनी है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप एचपी सेक्रेटरीट क्लर्क की तैयारी कर रहे हो तो आप पीडीएफ मास्टर कोर्स जो है वो ज्वाइन कर सकते हो। कूपन कोड यूज करना है क्लर्क 2022, जिससे आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा और सारी पीडीएफ जो एग्जाम से रिलेटेड होती है वहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी। GK STUDY ऐप पर जाकर जो है वो आप देख सकते हैं। उसके साथ साथ जेओआईटी के लिए आपको पता ही है कि वैकेंसीज जो है वो जेओआईटी की आती रहती है, तो इसके लिए आप कूपन कोड यूज कर सकते हैं जेओआईटी 2022, ठीक है। और इसमें भी आपको पीडीएफ मास्टर कोर्स मिलेगा, टॉपिक वाइज डिटेल में मिलेगा और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से 140 कंप्यूटर के क्वेश्चन आते हैं, बहुत अच्छे से आप तैयारी कर पाओगे। बात करते हैं मोस्ट विकेट के बारे में IPL 2022 के बारे में, ठीक है। तो ब्रावो याद रखिएगा, कौन सी टीम के है? Chennai super king. Teams rare cases में पूछी जाती है बट फिर भी आपको याद रखना है। बाकी जो तो क्रिकेट प्रेमी है, जिनको क्रिकेट से बहुत ज्यादा लगाव है, उनको तो हर टीम के बारे में और उनके जो प्लेयर के बारे में जरूर पता होगा। वेन्यू कौन सा था? ठीक है, आपका नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहां पर है? आपका अहमदाबाद में। ये चीज याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो है वो कहां पर है। ऑरेंज कैप किसको मिली है? ऑरेंज कैप मिली है जॉस बटलर को। आठ रन जो है वो इन्होंने बनाए हैं। कौन सी टीम के है? राजस्थान रॉयल्स। पर्पल कैप किसको मिली है? चहल को मिली है, ठीक है। सताईस विकेट जो लिए है इन्होंने। और the most by a spinner in IPL season, किसी आईपीएल सीजन में जो है वो किसी स्पिनर के द्वारा सबसे ज्यादा ले जाने वाली विकेट का खिताब भी जो है वो इनको ही गया है। तो पर्पल कैप याद रखिएगा और ऑरेंज कैप जो है वो आपको याद रखनी है, ठीक है। चहल कौन सी टीम के हैं? ठीक है, ये आप सभी को पता ही होगा।
बात करते हैं मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर की, तो जॉस बटलर, ठीक है। उसके बाद बेस्ट ऑफ द सीजन ये मिला है एविन लुइस को, एविन लुइस जो है वो आपके राजस्थान रॉयल्स के हैं। फिर fastest delivery of the season award, ठीक है, सीजन की जो है वो सबसे तेज जो डिलीवरी दी है गेंदबाजी में वो दी है लॉकी फर्ग्यूसन ने, याद रखिएगा लॉकी फर्ग्यूसन जो है वो गुजरात टाइटंस के हैं। 157.3 kmph की स्पीड से इन्होंने जो है वो बॉलिंग की थी। Power play of the season ये मिला है जॉस बटलर को। तो ये जॉस बटलर को बहुत सारे मिले हैं, जैसे ऑरेंज कैप हो गया, मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर हो गया, उसके बाद power player of the season हो गया, उसके बाद फेयर प्ले अवार्ड किसको मिला है, Rajasthan Royals and Gujarat Titans को। उसके बाद game changer of the season for accumulating the most fantasy points, ठीक है, ये मिले हैं आपके जॉस बटलर को। सुपर स्ट्राइकर का जो अवार्ड मिला है वो मिला है दिनेश कार्तिक को, ठीक है, दिनेश कार्तिक आरसीबी के हैं। फिर आपका लेट्स क्रैक इट सिक्सेस ये भी जॉस बटलर को मिला है, ये आपका अनअकैडमी के द्वारा दिया जाता है और इसमें एक लाख जो है वो प्राइज मिलता है, ठीक है जी। उसके बाद इमर्जिंग प्लेयर अवार्ड मिला है उमरान मलिक को, उमरान मलिक जो है वो सनराइजर्स हैदराबाद के हैं। मैन ऑफ द मैच मिला है हार्दिक पांड्या को, ये तो आपको पता ही होगा जो आपके गुजरात टाइटंस है। उसके बाद मैक्सिमम फोर फोर्स अवार्ड, ठीक है, ये भी जॉस बटलर को जो है वो मिला है। तो जॉस बटलर से रिलेटेड मैक्सिमम जो है वो अवार्ड है, ये चीज याद रखिएगा। उसके बाद awarded for bowling the fastest delivery of the match, ये लोकी फर्ग्यूसन को। Most valuable asset of the match Hardik Pandya को मिला है। उसके बाद power play of the match किसको मिला है, ये टेरेंट बोल्ट को मिला है, ठीक है, टेरेंट बोल्ट राजस्थान रॉयल्स के। फिर let's crack it sixes award ये आपका जॉस बटलर को भी मिला है। उसके बाद यशस्वी जायसवाल को भी मिला है, कौन सी टीम के, राजस्थान रॉयल्स के हैं, ठीक है जी। उसके बाद game changer of the match award ये हार्दिक पांड्या को मिला है। उसके बाद सुपर स्ट्राइकर अवार्ड किसको, डेविड मिलर को मिला है, ठीक है, डेविड मिलर आपके गुजरात टाइटंस के हैं। ये चीजें तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद गुजरात टाइटंस कैप्टन जो हार्दिक पांड्या है उनको जो है वो टाटा आईपीएल चैंपियनशिप 2022 का चेक मिला है, 200 मतलब सॉरी 200 नहीं 20 करोड़ का जो है वो, ठीक है। और Rajasthan Royals captain Sanju Samson receive the runners up cheque, ठीक है, तो संजू सैमसंग को रनर्स अप चेक मिला है, ठीक है। रनर अप टीम कौन सी थी, राजस्थान रॉयल्स थी। विनर टीम कौन सी थी, वो थी आपकी गुजरात टाइटंस। और उसके जो हार्दिक पांड्या है उनको टाटा आईपीएल चैंपियनशिप चेक जो है वो बीस करोड़ का दिया गया है। बाकी यहाँ पर पूरी टीम दी गई है कि टाटा आईपीएल जो आपकी गुजरात टाइटंस की स्क्वाड थी, ठीक है, उसमें कितने जो है वो प्लेयर थे और कौन कौन थे, ठीक है। बाकी ये सारे क्वेश्चन जो है वो आपको अच्छे से याद रखने हैं, इनमें से एक ना एक जो है वो आपको एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। ये एक छोटी सी वीडियो थी बट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, आई होप आपको पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।